गुड आफ्टरनून गाइस, इस video के माध्यम से हम बात करेंगे साइंट लिमिटेड के क्वार्टर टू के रिजल्ट के बारे में। यहाँ पे company ने अपने क्वार्टर टू के रिजल्ट अनाउंस कर दिए हैं, जिसको मैं आपके साथ इस video के माध्यम से शेयर करूँगा। यहाँ पे मैं बात करूँगा कंसोलिडेटेड बेसिस पे, और यहाँ पे जो भी वैल्यू है वो है मिलियंस में, तो मैं इसको आपको करोड़ में कन्वर्ट करके बताऊँगा। ये आप देख सकते हैं कि मिलियंस में वैल्यू है, तो इससे क्या होगा कि बताने में भी ईजी रहेगा और आपको समझने में भी ईजी रहेगा। तो आप देख सकते हैं कि सितंबर क्वार्टर में जो company की टोटल इनकम रही वो रही 1126 करोड़ की, और वहीं जून क्वार्टर में जो company की टोटल इनकम थी वो थी एक हज़ार तिरासी करोड़ की। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे यहाँ पे जो company की टोटल इनकम है वहाँ पे काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिलती है। अब अगर बात करें लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में company की टोटल इनकम किस तरीके की थी, तो लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में जो company की टोटल इनकम थी वो थी 1012 करोड़ की। तो आप देख सकते हैं कि दोनों ही बेसिस पे यहाँ पे company की इनकम में काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिलती है। अब बात करें अगर एक्सपेंसेस की, तो आप देख सकते हैं कि दोनों ही बेसिस पे, चाहे बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे या क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, दोनों ही बेसिस पे यहाँ पे company के एक्सपेंसेस बढ़े हैं। लेकिन मुझे लगता है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे यहाँ पे जो company के एक्सपेंसेस हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं बढ़े हैं, क्योंकि जून क्वार्टर में जो company के एक्सपेंसेस थे वो थे 930 करोड़ के आसपास के, और वहीं सितंबर क्वार्टर में जो करंट ईयर का सितंबर क्वार्टर है वहाँ पर जो company के एक्सपेंसेस निकल के आए हैं वो निकल के आए हैं नौ सौ चौंसठ करोड़ के। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे अंतर देखने को नहीं मिलता है। तो ये एक अच्छी बात है कि company के जो एक्सपेंसेस हैं वो बहुत ही लिमिटेड रहे हैं, बहुत ज़्यादा वहाँ पे चेंज देखने को नहीं मिलता है, बहुत ज़्यादा हाई company के एक्सपेंसेस में देखने को नहीं मिलता है। अब बात कर लेते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स की। तो आप देख सकते हैं कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिलती है, लेकिन बहुत ज़्यादा ग्रोथ यहाँ पे company की प्रॉफिट बिफोर टैक्स में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे नहीं है, क्योंकि जून क्वार्टर में जो company का प्रॉफिट बिफोर टैक्स था वो था एक सौ तिरपन करोड़ के आसपास, और वहीं जो सितंबर क्वार्टर है करंट ईयर का, वहाँ पे जो company का प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकल के आया वो है एक सौ इकसठ करोड़ का। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे company का जो प्रॉफिट है वहाँ पे ग्रोथ देखने को नहीं मिलती है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे company ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, क्योंकि लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में जो company का प्रॉफिट बिफोर टैक्स था वो था 109 करोड़ के आसपास का, और उसके कंपैरिजन में अगर आप देखेंगे कि करंट ईयर का जो सितंबर क्वार्टर है वहाँ पे company ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे company काफ़ी अच्छा कर रही है, काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है। अब देख लेते हैं कि नेट प्रॉफिट किस तरीके से निकल के आया है। तो आप देख सकते हैं कि नेट प्रॉफिट में हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ग्रोथ देखने को मिलती है, लेकिन बहुत ज़्यादा ग्रोथ यहाँ पे देखने को नहीं मिलती, क्योंकि जून क्वार्टर में जो लास्ट क्वार्टर था जून क्वार्टर, वहाँ पे जो company का नेट प्रॉफिट था वो था 115 करोड़ का, और सितंबर क्वार्टर में जो करंट ईयर का सितंबर क्वार्टर है वहाँ पर जो company का नेट प्रॉफिट निकल के आया वो है 121 करोड़ का। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे company को प्रॉफिट नहीं हुआ है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, लेकिन फिर भी प्रॉफिट है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। लेकिन आप देखेंगे कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे company को काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ है, काफ़ी अच्छा यहाँ पे company ने परफॉर्म किया है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, क्योंकि लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में जो company का नेट प्रॉफिट था वो था तिरासी करोड़ का, और उसके कंपैरिजन में जो करंट ईयर का सितंबर क्वार्टर है वहाँ पर company को प्रॉफिट हुआ है 121 करोड़ का। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे company ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। अब बात कर लेते हैं टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम की, company को कॉम्प्रिहेंसिव इनकम किस तरीके से हुई है, तो उन सब चीज़ों को यहाँ पे मिला के देखते हैं। तो आप देख सकते हैं कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे यहाँ पे बहुत ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि जून क्वार्टर में जो टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम थी वो थी 122 करोड़ की और करंट ईयर का जो सितंबर क्वार्टर है वहाँ पर टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम है 120 करोड़ की। तो बहुत ज़्यादा चेंज यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी के प्रॉफिट में नहीं है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, क्योंकि लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में जो टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम थी वो थी तिरानवे करोड़ की और करंट ईयर में 120 करोड़ के आसपास की कंपनी की टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम है। तो कंपनी ने ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हमें ग्रोथ देखने को मिलती है, लेकिन बहुत ज़्यादा यहाँ पे ग्रोथ देखने को नहीं मिलती है। अब देख लेते हैं ईपीएस किस तरीके का है। तो आप देख सकते हैं कि जून क्वार्टर में जो कंपनी का ईपीएस था वो था 10.48 का और वहीं सितंबर क्वार्टर में जो ईपीएस है वो है 11.09 का। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे ग्रोथ ईपीएस में हमें देखने को नहीं मिलती है। जिस तरीके से मैंने आप लोगों को बताया कि प्रॉफिट में बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं है, तो वो चीज़ हमें ईपीएस में दिखती है। अब बात करें अगर लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर से अगर कंपेयर करें तो लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में जो ईपीएस था वो था 7.63 का और करंट जो ईयर का सितंबर क्वार्टर है वहाँ पे जो ईपीएस है वो है 11.09 का। तो आप देख सकते हैं कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे हमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिलती है। अब जो सबसे मेन चीज़ रहती है कि हर रिटेल investor के मन में कि कंपनी ने किस तरीके का यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कंपनी ने दस रुपये का डिविडेंड अनाउंस किया अपने Investors के लिए। तो काफ़ी अच्छा डिविडेंड यहाँ पे कंपनी ने अपने Investors के लिए अनाउंस किया है। और एक बार देख लेते हैं कि मार्केट क्योंकि अब क्लोज हो चुकी है, क्लोज होने के बाद ये रिजल्ट आए हैं, तो स्टॉक ने आज के दिन किस तरीके से परफॉर्म किया है और आगे के लिए यहाँ पे क्या रणनीति होनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि आज के दिन यहाँ पे हमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिलती है। सात परसेंट का अपसाइड हमें आज के दिन स्टॉक में देखने को मिलता है और आज इसने अपना नया 52 वीक हाई बनाया एक हज़ार एक सौ बहत्तर रुपये का। तो मुझे लगता है कि एक बार के लिए यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना चाहिए फ्रेश एंट्री करने के लिए, क्योंकि रिजल्ट आ चुके हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी ने उस तरीके से परफॉर्म नहीं किया है जितना करना चाहिए था, जिस तरीके से आईटी कंपनियां परफॉर्म कर रही थी। तो एक बार के लिए थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना चाहिए और जिसके पास भी पोजीशन है तो वो होल्ड करके चल सकता है कि स्टिक जो आज का लो है, ठीक है, एक हज़ार निन्यानवे का, क्योंकि रिजल्ट आया है तो बहुत ज़्यादा हमें वेरिएशन कल के दिन देखने को मिल सकता है। तो इसलिए ग्यारह सौ के स्टॉप लॉस के साथ पोजीशन में बना बने रहना चाहिए, स्टॉक को लॉन्ग अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए, लॉन्ग पोजीशन को होल्ड करना चाहिए। तो ये स्ट्रैटेजी कल के लिए होनी चाहिए और अभी यहाँ पे थोड़ा सा फ्रेश एंट्री के लिए वेट करना चाहिए। तो ये रिजल्ट थे जो मैंने यहाँ पे आप लोगों के साथ इस वीडियो के माध्यम से शेयर किए। तो ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट किसी कंपनी के नए रिजल्ट के साथ। तो अभी के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय।